हे दोस्तों, मैं Chirag एक और टॉपिक के साथ। तो आज हम देख रहे हैं Kaizen Costing का पार्ट। सबसे पहले देखेंगे what is kaizen, फिर उसके बाद Kaizen Costing की डेफिनेशन या मीनिंग, उसका पार्ट कवर कर लेंगे। फिर उसके बाद आएगा टाइप्स ऑफ Kaizen Costing, फिर आएगा five S of Kaizen Costing, फिर Kaizen Costing के प्रोसेस का पार्ट आ जाएगा। फिर देखिए इसके Kaizen Costing और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के डिफरेंस आ जाएंगे और बीच में एडवांटेज ऑफ Kaizen Costing का पार्ट भी आ जाएगा। और लास्ट में आएगा काइजन कॉस्ट को सेट करने का जो प्रोसीजर होता है, चाहे मंथली हो या जैसे भी आप सेट कर रहे हो उस हिसाब से। Generally Kaizen Costing monthly set होता है, तो मंथली सेट करने का जो भी प्रोसीजर है उसके चार पांच फॉर्मूले हैं, पांच फॉर्मूले अराउंड है, वो कवर कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है सबसे पहले what is kaizen. अब आपको पता है कि यहाँ पे दो वर्ड आ रहे हैं, एक तो काई आ रहा है और जैन। नहीं भी पता तो देखिए आपको पता चल गया कि एक काई वर्ड है और एक जैन। ये जापानीज टर्म है याद रख लेना। काई का मतलब होता है चेंज और जैन का मतलब क्या होता है बेटर, या आप बोल सकते हो गुड या इम्प्रूवमेंट, ऐसे बोल सकते हो। तो ये बोल रहा है चेंज फॉर the better या चेंज फॉर the improvement, ऐसे बोल रखा है। तो चेंज फॉर the better और कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट, इसको ऐसे भी बोल सकते हैं small continuous change for improvement, ये अच्छा रहेगा बोलना, small continuous change for improvement. एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो काम कर रहा है अपना, तो उसको पता है कि उसको प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है अपने बिजनेस की, या बोल सकते हैं कि कॉस्ट को रिड्यूस करना है, तो वो क्या करेगा, ऑर्गेनाइजेशन में छोटे-छोटे पार्ट्स को भी देखेगा। क्योंकि देखिए बड़े पार्ट्स के लिए तो बहुत सारे आपने कॉस्टिंग के पार्ट देख लिए, जैसे आपने प्रोसेस का पार्ट देखा तो प्रोसेस कॉस्टिंग, एक्टिविटी से रिलेटेड देखा तो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग देख लिया। अगर आपने टारगेट कॉस्टिंग देखा तो वो किससे रिलेटेड था, वो डिज़ाइनिंग या वो इनोवेशन से रिलेटेड, प्रोडक्ट के डेवलपमेंट से रिलेटेड पार्ट था कि प्रोडक्ट डिज़ाइन कैसे हो रहा है, डेवलपमेंट कैसे हो रहा है, तो उसके लिए हमें क्या टारगेट कॉस्ट सेट करनी है। तो आपने मार्केट की सेलिंग प्राइस देखी, उसमें से आपने डिजायर्ड प्रॉफिट हटाया और टारगेट कॉस्ट निकल के आ गई, ठीक है। तो वो तो जनरली था टारगेट कॉस्टिंग का पार्ट। लेकिन काइजन क्या बोल रहा है कि जैसे ही टारगेट कॉस्टिंग का पार्ट आपने सेट किया, उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग स्टेज से रिलेटेड पार्ट आपका क्या आएगा, Kaizen Costing से रिलेटेड आ जाएगा। तो सबसे पहले हम यही देख रहे हैं कि काइजन क्या है। तो एक मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताऊं कि अगर एक वर्कर क्या होता है, मॉर्निंग में आता है और सुपरवाइज़र उसको सुबह सुबह ही टोक देता है कि ढंग से काम करना, इतना लेट कैसे हो गया, यानी पाँच मिनट ही लेट हुआ था आपने ऐसे बोल दिया जनरली, उससे कोई रीज़न नहीं पूछा, तो उसका क्या होगा, पूरा सुबह से लेकर शाम तक का एक तरीके से माइंड वहीं पे घूमता रहेगा कि मुझे कैसे डांट दिया गया। तो वो एफिशिएंटली और इफेक्टिवली काम नहीं कर पाएगा। शायद कर ले, लेकिन जनरली क्या है, मैं भी अगर क्या है एक एम्प्लॉय हूँ किसी ऑर्गेनाइजेशन का और मैं जा रहा हूँ और कंप्यूटर वर्क कर रहा हूँ, उससे पहले ओनर ने सुबह आते ही डांट दिया और बहुत ज़्यादा वर्क दे दिया, तो उस केस में क्या होगा, मैं ये फील नहीं कर पाऊँगा कि एक टीम स्पिरिट है या एक एनवायरनमेंट अच्छा है, एम्प्लॉय सेटिस्फाई नहीं हो पाएगा, तो अपनी जॉब का जो भी काम है वो ढंग से पूरा नहीं कर पाएगा। ये हो गया। तो उस केस में क्या होगा, उसकी परफॉर्मेंस, अ, बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ेगी और ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्टिविटी पे असर पड़ेगा। ये हो गया। तो यहाँ पे ये बोल रहा है it is a Japanese business philosophy regarding the processes that continuously improve operation.
And involve all employees. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सारे एम्प्लॉयज़ को इन्वॉल्व करना है। कोई भी डिसीजन मेकिंग का पार्ट आ गया तो उस केस में क्या है, ये बोला जाता है कि एक से अच्छा दो, तो एक से अच्छा कई जने होने चाहिए। सिंगल पर्सन डिसीजन मेकिंग नहीं कर पाएगा, तो उस केस में क्या होगा, एम्प्लॉयज़ के सजेशन भी आप लो, ये बोल रहा है। ठीक है, ये बोल रहा है कि कोई लिमिट नहीं है लेवल ऑफ इंप्रूवमेंट की, इंप्रूवमेंट तो होता रहेगा। और ये नहीं कि हम शुरू में ही परफेक्शन चाहते हैं, हम ग्रेजुअली धीरे धीरे करके इंप्रूव करना चाहते हैं। Kaizen sees improvement in productivity as a gradual and methodical processes, यानी जो मेथड के थ्रू प्रोसेस हो रहा है एक सिस्टमेटिक ढंग से, कि हमने एक स्टैंडर्ड तय किया, उसके बाद हमने उसको अचीव कर लिया, फिर उसके बाद धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं और ग्रेजुअली इंप्रूव करते जा रहे हैं, धीरे धीरे पिछले वाले पार्ट से हम सुधार करते हुए जा रहे हैं। तो ये बोला the concept of Kaizen encompasses a wide range of ideas. It involves making the work environment more efficient and effective, जो मैंने आपको बताया था, by creating a team atmosphere, team spirit, एक टीम वर्क बनाया, improving everyday procedures, ensuring employee satisfaction and making a job more fulfilling, less tiring and safer. ये हो सकता है। देखिए वो सेफर का तो मतलब क्या हो गया, जो मशीन वशीन है उसमें एक तरीके से वर्कर को चोट ना लगे, लेस टायरिंग मतलब इतना ज़्यादा काम नहीं करवाया जाए, या काम करवाया भी जाए तो उस उसके बेसिस पे बीच बीच में शिफ्ट होनी चाहिए, गैप होने चाहिए। जॉब जो है उनकी एक तरीके से इंटरेस्टिंग रहे, या जो भी रिक्वायरमेंट थी वो उनकी पूरी हो सके। जैसे देखिए एक और एग्जांपल ले सकते हैं कि कोई एम्प्लॉई ऑफिस का वर्क करता है, अब कंप्यूटर वर्क करता है तो बार बार वो क्या करता है, प्रिंट निकालता है। अब उसको प्रिंटर की रिक्वायरमेंट होती है, तो ये मान के चलिए कि जिस फ्लोर पे काम करता है उससे ऊपर प्रिंटर है, तो उसको बार बार क्या करना पड़ता है, या तो किसी वर्कर को बोलना पड़ता है कि प्रिंट लेके आ, या बार बार कभी कभी खुद भी जाना पड़ सकता है। तो एक तो वो टायरिंग यानी टायर्ड हो जाएगा, और एक उसको अपने जॉब में इंटरेस्ट नहीं रहेगा, ये मान के चलिए मेरे को ही नहीं रहेगा, क्योंकि मुझे पता है कि बार बार मुझे क्या करना पड़ेगा कि मेरा काम क्या है बैठने का और कंप्यूटर से रिलेटेड काम करने का। मेरा जब मन होगा बीच में मैं क्या करूँगा, रेस्ट करूँगा, लेकिन बार बार मुझे क्या करना पड़ रहा है, जाना पड़ रहा है ऊपर और प्रिंट लेके आना पड़ रहा है, फिर नीचे आना पड़ रहा है, या वर्कर को बोलना पड़ रहा है, तो वो टाइम क्या हो रहा है, फालतू का लग रहा है, वेस्टेज हो रहा है। तो हमें टाइम को भी वेस्ट होने से बचाना है। वेस्टेज का मतलब क्या होता है, बहुत चीज़ों में होता है। जैसे देखिए एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें क्या होता है कि एक स्टॉक पड़ा हुआ है, फैक्ट्री है मान के चलो, अब ये स्टॉक क्या है यहाँ पड़ा है, फिर इधर शिफ्ट कर दिया आपने दूसरी जगह, फिर इधर शिफ्ट कर दिया, फिर इधर शिफ्ट हुआ। तो ये बताओ कि कस्टमर को कोई सेटिस्फेक्शन मिला क्या इससे? नहीं। या कस्टमर की कोई वैल्यू बढ़ी? नहीं बढ़ी। ठीक है, तो ये बोल रहा है कि चाहे इधर शिफ्ट करो, चाहे इधर शिफ्ट करो, चाहे इधर शिफ्ट करो, उससे कस्टमर की वैल्यू पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि आपके ऑर्गेनाइजेशन का टाइम ही जा रहा है, यानी वेस्टेज हो रहा है। तो आपको वेस्टेज को रिड्यूस करना है। तो उसी के लिए क्या काम आ रहा है, काइजन काम में आ रहा है, यानी इसके लिए ही क्या आ रहा है, आगे Kaizen Costing काम में आ रही है। तो ये देखिए डेफिनेशन में यही बोल रहा है, Kaizen costing is a technique of controlling the cost incurred over unproductive activities and resources which does not add any value to the organisation. ये तो बोल दिया कि बोल रहा है कि कॉस्ट को कंट्रोल करना, किस पे, जो भी अनप्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हैं और रिसोर्सेज हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यू को कोई भी ऐड नहीं कर रहे हैं, यानी ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यू को बेनिफिट नहीं दे रहे हैं। तो आपको पता है कि नॉर्मल छोटे-छोटे काम होते हैं, जैसे मैंने बताया टाइम वेस्टेज का पार्ट हो रहा है कि पर्टिकुलर मटेरियल यहाँ पड़ा था फिर इधर चले गया, तो इससे बताओ कि ऑर्गेनाइजेशन को कोई वैल्यू ऐड हुई क्या नहीं हुई। तो ऐसे कोई भी एग्जाम्पल आप ले सकते हो जिसके थ्रू आपको पता चल जाएगा कि वैल्यू ऐड हो ही नहीं रही। फिर इसमें क्या बोल रहा है, in simple words it is a practical approach to solving cost related problems to improve the overall efficiency of the organisation. देखिए सिंपल सी बात है, काइजन में क्या करते हैं, हमने बोल दिया कि स्टैंडर्ड सेट कर दिया और कंटिन्यूसली क्या कर रहे हैं, ग्रेजुअली इंप्रूव करते जा रहे हैं ताकि एक लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल इंप्रूवमेंट का एनवायरनमेंट बना हुआ रहे, जिसमें हम बोल सकते हैं कि हमें वेस्ट को एलिमिनेट करना है, अपने प्रोसेसेस को या सिस्टम को धीरे धीरे क्या करना है, इंप्रूव करने करते हुए जाना है, और जिससे हमारी प्रोडक्टिविटी भी क्या हो, इंप्रूव होती जाए। तो यहाँ पे यही बोल रहा है कि Kaizen costing also referred as continuous improvement costing is a mechanism for reducing and managing cost, ये बोल दिया। अब देखिए याद रख लेना कि जनरली ये छोटी-छोटी एक्टिविटीज़ के लिए होता है, ना कि मेजर इनोवेटिव इंप्रूवमेंट के लिए, क्योंकि अगर इनोवेटिव की बात करोगे या प्रोडक्ट डिज़ाइन की बात करोगे तो जनरली वो टारगेट कॉस्टिंग का आएगा। हाँ, रीडिज़ाइनिंग में काइजन का यूज़ किया जा सकता है, लेकिन कोई नया प्रोडक्ट आप शुरू से डिज़ाइन कर रहे हो, डेवलप कर रहे हो, तो उस केस में तो आपके टारगेट कॉस्टिंग का पार्ट ही आएगा। जबकि छोटे-छोटे जो भी एक्टिविटीज़ के पार्ट आप देखोगे, ज़्यादातर जो डेली के होंगे, तो उस केस में Kaizen Costing का काम में आ जाएगा, ये बोल रहा है। Kaizen is a Japanese term for making continuous improvement in relatively small activities rather than major innovative improvement, क्योंकि जो मेजर इनोवेटिव इंप्रूवमेंट है वो तो किस में आएगा, टारगेट कॉस्टिंग से रिलेटेड आ जाएगा। तो यहाँ पे ये बोल रहा है the major difference between target and Kaizen costing is that target costing is applied during the design stage. तो इसका मतलब आपको कुछ, कुछ ही डिजाइनर की जरूरत होगी जो कि पर्टिकुलर काम कर रहे हैं, ठीक है, डिजाइन स्टेज पे, प्रोडक्ट के डिजाइन या प्रोडक्ट के डेवलपमेंट से related. Whereas Kaizen costing is applied during the manufacturing stage of a product life. तो उस केस में क्या होगा, सारे वर्कर की ज़रूरत होगी आपको, सारे एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत होगी। तो उस केस में आप बोल सकते हो कि, अ, इसमें आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट करने पड़ते हैं। यहाँ पे ज़रूरी नहीं आपको ज़्यादा एफर्ट करने पड़े हों, लेकिन यहाँ पे तो आपको क्या करना पड़ेगा, पूरे एम्प्लॉयज़ को एक साथ लाना पड़ेगा, टीम वर्क पे डिपेंड होना पड़ेगा, सबके डिसीजन मेक यानी स-, जो आइडिया दे रहे हैं सारे के सारे पर्सन उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और उसके बेसिस पे डिसीजन लेना पड़ सकता है, ये बोल दिया। अब आपको बोल रहा है कि Kaizen costing is implemented in business organisation to manage different type of cost in a business. अब देखिए बोल रहा है कि ये कैसे कैसे काम आ सकती है। जब भी आपको सप्लाई चेन की कॉस्ट देखनी है, सप्लाई चेन आप जानते ही हो कि परचेज डिपार्टमेंट है जनरली, उसने रिक्वेस्ट पे यानी किसकी, स्टोर डिपार्टमेंट या प्लानिंग डिपार्टमेंट, जैसे मैंने आपको बताया था, किसमें बताया था मेरे को ध्यान आ रहा है, शायद मैंने आपको हाँ एबीसी में बताया था एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग में, कि परचेज डिपार्टमेंट क्या करता है, जो भी रिक्वेशन आती है उसके थ्रू क्या करता है, टेंडर इनवाइट करता है, फिर ऑर्डर देता है परचेज का सप्लायर्स को, या उसमें से कोई भी एक सप्लायर उसको अच्छा लगता है उसको ऑर्डर देता है, फिर माल आता है उसको इंस्पेक्ट करता है, फिर उसको स्टोर करता है, वो सारा पार्ट आ गया। तो देखिए क्या बोल दिया, administration, order procurement, inventory, transportation cost, ये सारी Kaizen Costing के थ्रू कंट्रोल की जा सकती है, क्योंकि आप डेली क्या कर रहे हो, चेक कर रहे हो सारा पार्ट, जिसके थ्रू पता चल रहा है कि अगर बीच में कोई भी एक्टिविटी आ रही है, फंक्शन आ रहा है जो रिक्वायर है ही नहीं, तो उसको आप एलिमिनेट कर दोगे, हटा दोगे, क्योंकि वो अनप्रोडक्टिव है। It regulates all the cost incurred in the production of goods और सर्विसेज। तो जैसे आप टारगेट का सोचते थे वैसे इसमें सोच रहे हो। यहाँ पे क्या हो गया, जितनी भी सारी कॉस्ट आ गई वो किससे रिलेटेड आ गई, सॉरी ये तो कॉस्ट ऑफ सप्लाई चेन का था, ये अब आ गया प्रोडक्शन ऑफ गुड्स और सर्विस से रिलेटेड, जिसमें जनरली क्या आएगा, जब भी आप गुड्स या सर्विस प्रोड्यूस करोगे तो आप किसका यूज़ करोगे, लेबर का यूज़ करोगे, मशीनरी का यूज़ करोगे और मटेरियल लगेगा उस पर। तो यहाँ पे क्या बोल दिया, including the cost of machinery, tools, labour, raw material and other equipment, तो उन सारे पार्ट को कवर करोगे। फिर इसी तरीके से बोल दिया कि जब भी आपको क्या करना है, फिक्स एसेट से रिलेटेड पार्ट देखना है, इंटेंजिबल फिक्स एसेट, तो पेटेंट, लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन फीस, ठीक है, उनको एक्वायर करना है तो उसकी कॉस्ट क्या है, चार्टेड अकाउंटेंट को हायर करने की कॉस्ट क्या है, and all other legal formalities required Kaizen costing. इसमें भी Kaizen Costing की ज़रूरत हो सकती है, क्योंकि आप स्मॉल एक्टिविटीज़ को धीरे धीरे करके क्या कर रहे हो, देखते जा रहे हो और उसमें इम्प्रूवमेंट का पार्ट करते जा रहे हो। At the same time it is also applicable at the time of redesigning of any product which involve cost on research, analysis, hiring of expert personnel. तो देखिए मैंने क्या बताया, जब रीडिजाइनिंग का पार्ट है उसमें भी अप्लाई हो सकता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होता, ये नॉर्मल रेगुलर फंक्शंस में अप्लाई हो सकता है। फिर आपको बोल दिया कि ह्यूमन रिसोर्सेज में भी अप्लाई हो रहा है। ये बोल रहा है human resource is another essential arena which is covered by this technique. It function to manage the cost of hiring skilled employee, their training and development and retention. तो इसमें इतना ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का आपने मुझसे पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा हुआ है बीएम और एचआरएम में, तो उसमें आपको पता है कि क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है। हमें स्किल्ड वर्कर की रिक्वायरमेंट होती है, उसे ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का पार्ट देना पड़ता है, और साथ में रिटेंशन, उसकी परफॉर्मेंस अप्रेजल चेक करनी पड़ती है कि जो स्टैंडर्ड सेट किए थे उसके हिसाब से परफॉर्मेंस हुई है या नहीं हुई, तो उसके थ्रू कॉस्ट कितनी लगी है। तो आपको पता है कि देखिए जैसे आप टारगेट कॉस्ट की बात करते हो, वैसे यहाँ पे किसकी बात करोगे, टारगेट Kaizen कॉस्ट बोलेंगे जापानीज टर्म में, टारगेट Kaizen कॉस्ट। और एक्चुअल कॉस्ट किया है उसका एक्चुअल कॉस्ट जो भी हुई उसका डिफरेंस देख लेंगे, और उसका डिफरेंस क्या कहलाएगा, वेरिएंस। जैसे आपने स्टैंडर्ड कॉस्टिंग पढ़ा था ना, तो यहाँ पे भी हम क्या बोलेंगे कि वेरिएंस एनालिसिस देखेंगे, लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, टारगेट Kaizen कॉस्ट बोलेंगे, जबकि स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में हम क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड कॉस्ट बोलते हैं उसको, एक्चुअल और स्टैंडर्ड कॉस्ट का कंपेरिजन। जबकि यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, टारगेट Kaizen कॉस्ट, और जो एक्चुअल कॉस्ट है उसका कंपेरिजन करेंगे, और जो भी डिफरेंस है, जो भी वेरिएंस है, जो भी डेविएशन है उसको चेक कर लेंगे कि एडवर्स आ रहा है या फेवरेबल आ रहा है।
ठीक है। इसी तरीके से बोल दिया with the help of Kaizen costing the wastage of raw material and time of the labour can be controlled by improving the business operation. जैसे मैंने आपको बोला कि टाइम फालतू का लेबर का लग रहा है, अगर आप बार बार क्या कर रहे हो, मेटल को इधर उधर शिफ्ट कर रहे हो, तो एक लेबर क्या कर रहा है, इस मेटल को उधर शिफ्ट कर रहा है फैक्ट्री के दूसरे पोर्शन में, फिर दूसरे स्टोर डिपार्टमेंट में कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है, आप एफिशिएंटली काम ही नहीं कर रहे और वर्कर से भी नहीं करवा रहे और टाइम वेस्ट कर रहे हो। अगर आपकी मशीन ब्रेक डाउन हो गई तो बार बार होती रहती है, तो आप इससे अच्छा उसको रिप्लेस करवा दो, क्योंकि आपकी वो बार बार ख़राब हो रही है, आप रिपेयर कराते हो फिर ख़राब हो जाती है। तो इससे क्या होता है, वो जो लेबर है जो काम कर रहा होता है मशीन पे, वो खाली बैठा हुआ रहता है, तो टाइम वेस्टेज हो जाता है। इसी तरीके से रॉ मटेरियल आप फालतू का वेस्टेज कर रहे हो या वर्कर को आपने एफिशिएंटली ट्रेनिंग नहीं दी, तो वो रॉ मटेरियल का ढंग से यूटिलाइज नहीं कर रहा, ठीक। तो वो छोटे छोटे काम है जिसके थ्रू क्या होती है, कॉस्ट बचती है। आपके पास एक्टिवा है, ठीक है, आपके घर के सौ यानी पचास मीटर ही मान लो, या मान लो कि दस बीस मीटर की दूरी पे ही कोई शॉप है किराने की, ठीक है, ग्रॉसरी की, तो आप पैदल ही जाते हो। अगर गाड़ी पे जाते हो तो आप पागल हो, जाते कई जने गाड़ी पे, लेकिन मैं तो पैदल जाता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि अगर मैं बार बार जाता रहूँगा तो मेरे पेट्रोल की कॉस्ट भी लगेगी, और ऐसे करके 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 पेट्रोल धीरे धीरे करके ख़त्म होता जाएगा। तो ये बोल रहा है कि वो छोटी छोटी चीज़ें आपको कंसिडर करनी है। आपको पता है कि एविएशन इंडस्ट्री होती है, यानी जो एयरप्लेन से रिलेटेड पार्ट मैं बोल रहा हूँ, तो वो फ्यूल जब भी फिल करती है तो इनके स्टॉपेज के टाइम होते हैं, जैसे कुछ मेरे को ध्यान नहीं आ रहा, फ्लैप थ्री फ्लैप वन ऐसे समथिंग बोलते हैं। तो क्या होता है कि पर्टिकुलर जैसे मान के चलो कि आसाम का एरिया हो गया या इम्फाल हो गया, वहाँ पे जनरली जब भी क्या करते हैं वो उतरते हैं, अपनी फ़्लाइट को उतारते हैं, तो फ्लैप थ्री या समथिंग फ्लैप वन आता है, तो उनके कोई गाइडलाइंस होती है जिनसे क्या होता है उनका थोड़ा सा फ्यूल बचता है कि इस तरीके से आपको क्या करना है, लैंडिंग करनी है या टेक ऑफ करना है समथिंग, जिससे आपका क्या बचेगा, फ्यूल। तो वो छोटी छोटी चीज़ें उन्हें पता होती है। अगर वो पर्टिकुलर जो भी पायलट है अगर वो ऐसा काम नहीं करेंगे तो उनको हटा दिया जा सकता है उनकी जॉब से, ठीक है। तो इस केस में क्या है, वो जो कंपनीज है बड़ी बड़ी वो छोटी छोटी कॉस्ट को भी कंसिडर कर रही है, तो वो क्या कर रही है, Kaizen Costing को अपना रही है, ये मान के चलो। The organisation also incur cost on disposal of the waste और defective product. Kaizen costing provide a solution through reusability of waste and improving the production efficiency to reduce the manufacturing of faulty product. सीधी सी बात है, आपको पता है कि जो वेस्ट है उसका आजकल क्या कर सकते हैं हम, रीयूजेबल कर सकते हैं। जैसे प्लास्टिक हो गया उसको हम वापस से क्या कर सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से बोल रहा है कि प्रोडक्शन एफिशिएंसी इंप्रूव होगी किसके थ्रू, जो भी फॉल्टी प्रोडक्ट है उसकी मैन्युफैक्चरिंग को कम करके या उसको हटा के, जो भी फॉल्टी प्रोडक्ट है उसमें सुधार करके। Thus we can say that cost of product, cost of product promotion, advertisement, dispatch, selling and distribution, transportation, recruitment of marketing staff etcetera can all be monitored through Kaizen costing. इसी तरीके से बोल दिया कि जो मार्केटिंग स्टाफ से रिलेटेड मतलब सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का भी जो पार्ट आ गया उसको भी आप Kaizen Costing के थ्रू हैंडल कर सकते हो। भाई कितनी एडवर्टीजमेंट करनी है वो भी तो आपको देखनी है, तो आप डेली प्रोसेस के थ्रू देखोगे कि एडवर्टीजमेंट के थ्रू कितनी लीड मिल रही है। आजकल आप देखते हो डिजिटल मार्केटिंग बहुत सारी हो गई है, तो लोग क्या करते हैं, फेसबुक ऐड करते हैं, तो उसके थ्रू देखते हैं यार कितनी लीड जनरेट हुई है, मतलब कितना कॉल आए, मेल के थ्रू कितने लोगों ने रिप्लाई किया और कितनी जो लीड है वो एक्चुअल कस्टमर में या क्लाइंट में कन्वर्ट हो गए। उसके थ्रू ही आप ऐड की क्या देखोगे, एफिशिएंसी देखोगे, या देखोगे कि वो प्रोफिशिएंट है आपके लिए या बेनिफिशियल है। नहीं तो आप क्या करोगे, एडवर्टीजमेंट कवर ही नहीं करोगे, सीधी सी बात है। अब आपको दे रखा है टाइप्स ऑफ Kaizen Costing, इसमें जनरली दो टाइप के होते हैं, एक तो दे रखा है एसेट स्पेसिफिक और एक दे रखा है आपको प्रोडक्ट स्पेसिफिक। देखिए पढ़ लेना, ऊपर तो कुछ भी नहीं है। जब आप क्या करते हो, किसी फिक्स एसेट की बात करते हो या पूरे ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हो तो वो एसेट स्पेसिफिक से रिलेटेड हो गया, और जब आप प्रोडक्ट बेस की बात करते हो तो अब प्रोडक्ट बेस्ड Kaizen Costing हो गई। नीचे यहाँ पे दो पार्ट दे रखे हैं, बस इसके यही बोल रखे हैं कि एसेट स्पेसिफिक क्या होता है, प्रोडक्ट स्पेसिफिक क्या होता है, बस सिंपल है। अब देखिए पढ़ के देखिए, सिंपल सा वर्ड है, बोला the asset and organisation specific Kaizen costing focuses on the need for a particular deal और the business unit. तो ये किस पे डील कर रही है, देखो ये बोल दिया एसेट और ऑर्गेनाइजेशन स्पेसिफिक Kaizen Costing किस पे फोकस कर रही है, फॉर ए पर्टिकुलर डील और बिजनेस यूनिट। तो पूरे बिजनेस की बात कर रही है या पर्टिकुलर सारी की सारी फिक्स एसेट्स की बात कर रही है। और यहाँ पे क्या बोला, the activity which is project और product oriented aiming at value analysis is termed as product specific Kaizen costing. देखिए जब भी आप है ना टाइप्स ऑफ Kaizen Costing पढ़ते हो तो ये एसेट स्पेसिफिक और प्रोडक्ट स्पेसिफिक, तो इसमें जब भी बात करते हैं तो किसकी बात करते हैं, वैल्यू इंजीनियरिंग की या वैल्यू एनालिसिस की। पिछली वीडियो में आपने देखा था टारगेट कॉस्टिंग में मैंने आपको बताया था कि वैल्यू इंजीनियरिंग वैल्यू एनालिसिस क्या है। देखिए अगर आप नॉर्मल शॉर्ट में देखना चाहें तो वैल्यू इंजीनियरिंग को और वैल्यू एनालिसिस को अलग कर सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा आपको अलग करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप अकाउंटिंग फील्ड से हो, आप कोई टेक्निकल फील्ड से नहीं हो, तो जो आपको अलग अलग करने की ज़रूरत है। लेकिन फिर भी आप अलग देखना चाहो तो इसको आप बोल सकते हो कि जब भी आपको नई प्रोडक्ट लाइन चाहिए, ठीक है, नई प्रोडक्ट लाइन लाइन चाहिए तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी फंक्शनल चेंजेस कर रहे हो, जो भी फंक्शन मैंने बताया था, मार्केटिंग का फंक्शन हो गया, प्रोडक्शन का फंक्शन हो गया, परचेज का फंक्शन हो गया, तो उसमें आप देख रहे हो कि कौन सा फंक्शनल चेंजेस आप कर रहे हो, मतलब जो फंक्शन आपके लिए बेनिफिशियल नहीं है उसको आप हटा रहे हो और जो वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है उसी को आप अपने बिजनेस में जोड़ के देख रहे हो, जिससे जो भी वैल्यू एडेड वाला नहीं है या मैं बोल सकता हूँ कि जो अनयूजेबल है, अनप्रोडक्टिव है, उस एक्टिविटी को आप हटा रहे हो और वही वैल्यू वाली बिजनेस में सर्विस रख रहे हो जो कि एक तरीके से आपको बेनिफिशियल बेनिफिट दे रही है ऑर्गेनाइजेशन को। तो यहाँ पे वैल्यू इंजीनियरिंग में क्या हो गया, जो भी फंक्शनल चेंज हो रहे हैं वो नई प्रोडक्ट लाइन से रिलेटेड हो रहे हैं, जबकि वैल्यू एनालिसिस में क्या होता है, हम बोल सकते हैं कि जो भी पार्ट होता है वो जनरली डिज़ाइन चेंजेस से रिलेटेड होता है। किससे, डिज़ाइन चेंज हो गया किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट में, आपने उसका रीडिज़ाइन कर दिया क्योंकि आपको पता है कि पहले वाली डिज़ाइन सही नहीं थी और उसमें ज़्यादा कॉस्ट लग रही थी, तो आपको वैल्यू एनालिसिस करना है जिसके बेसिस पर आप क्या चाहते हो कि आपकी कॉस्ट रिड्यूस हो जाए। तो उस केस में क्या करोगे, आप प्रोडक्ट की रीडिज़ाइन कर रहे हो, मैन्युफैक्चरिंग का पार्ट आ गया, किसी पर्टिकुलर सिस्टम को आप क्या कर रहे हो, एलिमिनेट कर रहे हो, या सिस्टम को क्या कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, जिससे आपकी क्या होगी, कॉस्ट रिड्यूस हो सकती है। तो वो सारा पार्ट इसमें कवर कर सकते हो, किसमें, वैल्यू एनालिसिस में। पर दोनों को एक ही टर्म में देखिए, दोनों आपको सिमिलर लगेंगे, अलग अलग करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कहीं भी नहीं बोल रखा अलग करना है, और आपके एग्जाम में जनरली ऐसे अलग का पार्ट आएगा भी नहीं। तो एसेट स्पेसिफिक भी हो सकता है जिसमें सारी एसेट या ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड कॉस्टिंग देखी जाएगी, और प्रोडक्ट में क्या देखी जाएगी, सिर्फ प्रोडक्ट या किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट से रिलेटेड पार्ट देखा जाएगा। अब यहाँ पे आपको बोल रखा है five S in Kaizen costing. ये बोल रहा है work place improvement specially in the production और manufacturing unit is not possible without the application of five S Kaizen technique. It involves the following five step. तो आपको पता है कि देखिए जापानीज जितनी भी कंपनीज है ज़्यादातर इनका यूज़ करती थी फाइव एस का, जो कि Kaizen Costing से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। अब हम बोल सकते हैं कि देखो क्या बोल रखा है कि मैन्युफैक्चरिंग स्टेज में Kaizen Costing काम आती है। तो यहाँ पे देखिए ये बोल रहा है स्पेशली इन प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, जिससे एक तरीके से क्या है जो वर्क फोर्स है वो अपने जो भी काम उनको दिया गया है वो ढंग से कर सके, वर्क प्लेस एनवायरनमेंट बिल्कुल अच्छा हो सके, ये बोल रहा है, और जॉब सेटिस्फेक्शन जो भी है वो वर्कर को मिल सके। तो यहाँ पे आपको फाइव एस दे रखे हैं। अब कुछ जापान में टर्म दे रखी होगी और उसका ही इंग्लिश वर्जन दे रखा होगा। देखिए पहला है सीरी, इसका मतलब है शॉर्ट, यानी शॉर्ट का मतलब होता है छाटना, ये बोल सकते हैं। फिर है सैटन, यह है स्ट्रेटन, यह सीसो शाइन, यह है स्केत्सु, इसको बोलते हैं स्टैंडर्डाइज, और यह है सित्सुके, क्या क्या नाम है, यह है सित्सुके जिसे बोलते हैं सस्टेन। ठीक है, तो एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहला बोल रहा है शॉर्ट या सिरी। देखिए छाटने का मतलब ही क्या होता है, जो अनप्रोडक्टिव एक्टिविटी है या अननेसेसरी आइटम है उसको क्या करोगे आप, हटा दोगे, उसको डंप कर दोगे। ऑर्गेनाइजेशन क्या कर देगा, उसको अपने से दूर कर लेगा, क्योंकि पता है कि उससे फालतू की कॉस्ट लग रही है। तो इसके नाम से ही पता चल रहा है शॉर्ट। ठीक, the first step in the five S approach is categorizing the items based on their necessity. The unnecessary item should be labelled red. तो ये बोल रहा है जो अननेसेसरी आइटम है उसको रेड लेबल दे देंगे कि भाई ये बिजनेस के लिए ज़रूरी नहीं है, इससे फालतू की कॉस्ट लग रही है। क्या पता कोई आपने मेटल परचेज किया हो, अब उसको आप परचेज नहीं करोगे क्योंकि वो क्वालिटी वाइज सही नहीं है, तो उसको आपने रेड लेबल दे दिया। And need to be move out of the organization, और ऑर्गेनाइजेशन से क्या जाना चाहिए, बाहर जाना चाहिए। These items can be sold to the staff और as scrap else can be done by the organization. तो ये बोला या तो वो स्टाफ को सस्ते में बेच दो, या स्क्रैप के फॉर्म में क्या कर दो, उसको डंप कर दो। देखिए फिर इसके बाद क्या बोल दिया, स्ट्रेटन, जिसको सैटन बोल रखा है। अब आपको पता है कि जब भी आप एसेंशियल आइटम आपने यहाँ पे सॉर्ट कर दिए तो आपने एसेंशियल आइटम अपने पास रख लिए। तो ये बोल रहा है कि इन एसेंशियल आइटम को आप क्या करो, ऑर्गेनाइज कर दो ऑर्डरली वे में, सीक्वेंस में, जिससे जो भी आपका काम है वो आसान हो जाए। ठीक है, तो ये बोला these have to be arrange in an orderly manner for simplifying the operations. This step improve the visibility, availability and accessibility of all the tools and items. तो ये जनरली सबकी बात कर रहा है, डिपार्टमेंट में जितने भी मटेरियल, मशीन, लेबर है उनको एक प्रॉपर वर्क दे दो, एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बना दो जिससे आपको कभी दिक्कत ना हो, ये बोल दिया। फिर बोल दिया शाइन, जिसका नाम क्या है जापान में सीसो।
इसका मतलब है कि वर्क प्लेस पे क्या करनी है आपको, क्लीनलीनेस मेंटेन करनी है बोल रहा है, जिससे एक तरीके से क्या है पॉजिटिव वर्क एनवायरनमेंट बना रहेगा एम्प्लॉयज़ का। देखिए क्लीननेस, क्लीनलीनेस का मतलब क्या है, आपको पता है कि ऑर्गेनाइजेशन में अगर जब भी आप जाओगे यानी एम्प्लॉय जाता है, अगर इधर उधर चीज़ें बिखरी होती है तो उस हिसाब से वो भी क्या होता है, सुस्त हो जाता है, ठीक है, रेस्टलेस हो जाता है एक तरीके से, रेस्टलेस बोल रहा हूँ, रेस्ट करने लग जाता है। वो सोचता है कि यार ऑर्गेनाइजेशन ऐसा ही है, आराम से काम करेंगे, तो वो भी क्या करता है, ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाता और एफिशिएंटली और इफेक्टिवली काम नहीं करता। तो यहाँ पे बोल रहा है कि वर्क प्लेस पे क्लीनलीनेस होनी चाहिए। मेरे यहाँ पे नहीं है, तभी जाके मैं थोड़ा सा रेस्ट करने लग जाता हूँ बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैं ऊपर क्या करता हूँ, वीडियो बनाता हूँ, तो ज़्यादातर मेरी मम्मी मम्मी को मैं नहीं बुलाता। तो इस चक्कर में क्या है, मेरे एनवायरनमेंट में क्लीननेस नहीं है, तब जाके मैं थोड़ा सा क्या हूँ, सुस्त हूँ। यहाँ पे बोल रहा है अब स्टैंडर्डाइज का पार्ट यानी सिकेत्सु। इसमें जनरली ये बोल रहा है कि जो क्लीनलीनेस आपने जनरली जो आप मेंटेन कर रहे हो तो उससे रिलेटेड स्टैंडर्ड्स तय कर दो, ताकि सारे के सारे जो भी एम्प्लॉयज़ है उसको फॉलो करें। इसी तरीके से बोल दिया कि डे टू डे जो बिजनेस ऑपरेशन है उससे रिलेटेड जो भी आइटम्स हैं वो हमेशा मेंटेन रहने चाहिए और यूजेबल होने चाहिए अपनी जगह पे, ठीक है। तो आप डेली उनको यूज़ करो, आपको पता है कि अगर बिजनेस में यूज़ आ रहे हैं, और साथ साथ जो भी हमने बोला कि वर्क एनवायरनमेंट में जो भी आइटम्स हैं उनका आप मेंटेन करो उसी जगह पे जहाँ पे वो होने चाहिए। जैसे देखिए अगर ऑफिस है तो ऑफिस के अंदर जो भी रजिस्टर्स फाइल्स अगर आप मेंटेन करते हो तो वो प्रॉपर होनी चाहिए। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग का पार्ट कर रहे हो तो मटेरियल अपनी जगह पे प्रॉपर होना चाहिए। जैसे स्टोरेज डिपार्टमेंट है तो स्टोर डिपार्टमेंट में मटेरियल प्रॉपर पड़ा रहना चाहिए, जब भी आपको रिक्वायरमेंट हो आपको अवेलेबल हो जाना चाहिए। तो day to day business operation के लिए जो भी आइटम्स है वो आप मेंटेन करके चलो और उसको आराम से यूज़ करो, नहीं तो अगर वो मेंटेन नहीं होंगे तो आपका बिजनेस ढंग से काम नहीं कर पाएगा, ठीक है, आप बिजनेस में ढंग से काम नहीं कर पाओगे, वही पर्टिकुलर वर्ड बोल रहा है। फिर बोल रहा है सस्टेन, जिसका नाम क्या है, शित्सुके। The final step is to communicate and educate the employees about the changes made, कि हमने ये चेंजेस कर दिए हैं जिनमें सारे एम्प्लॉयज़ को फॉलो करना पड़ेगा, और अगर आपको कुछ दिक्कत है या कोई भी आपके आइडियाज़ हैं तो आप क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। और जो स्टैंडर्ड हमने आपको बताए हैं वो आपको क्या करने पड़ेंगे, फॉलो करने पड़ेंगे। जो हमने आपको बोला है कि ये जो रूल्स हैं या ऑब्लिगेशंस हैं वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी, तो वो फॉलो करनी पड़ेगी। Thus developing a sense of self control and discipline among them to maintain and follow the set standard. ये तो बोल दिया कि जो भी सेट स्टैंडर्ड किए गए उसको फॉलो करना और उनके बीच में डिसिप्लिन को मेंटेन करना, और साथ में वो खुद सेल्फ कंट्रोल मेंटेन करके रखे। सामने वाला कोई सुपरवाइजर ज़रूरी नहीं कि मेंटेन करे, अपने आप ही वो सेल्फ कंट्रोल रखे। अब आपको बोल रखा है Kaizen Costing प्रोसेस, तो ये दे रखी है। अब ये तो देखिए ऐसे ही कवर कर दिया कहीं से, वैसे ये पर्टिकुलर कई जने बोलते हैं कि सर डायग्राम के थ्रू बताइए या पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के थ्रू बताइए। तो देखिए वो क्या होता है, एक पर्सन आता है फिर ये बताता है, तो ये आपको क्या है कि उस वक्त के लिए याद रहेगा, बाद में तो आपको क्या करना पड़ेगा, पीडीएफ ही पढ़नी पड़ेगी। तो उस वक्त के लिए अच्छा रहता है, लेकिन बाद में पीडीएफ पढ़ो और पीडीएफ के थ्रू ही क्या है कॉन्सेप्ट क्लियर करो, वही सही रहेगा। तो मेरे पास कोई पावर पॉइंट का इतना एक्सपीरियंस नहीं है, इसलिए मैं जनरली वो नहीं बनाता। यहाँ पे बोल रखा है इन्वॉल्व your employees.
देखिए ये बोल रहा है कि जब भी एनवायरनमेंट में चेंज कर रहे हैं या हम बोल रहे हैं कि जो भी स्मॉल कंटिन्यूसली चेंज कर रहे हैं Kaizen Costing के थ्रू, तो उसमें एम्प्लॉयज़ की इन्वॉल्वमेंट होनी चाहिए। The participation of employee and their feedback help in generating ideas and information. आपको पता है, मैंने आपको बताया डिसीजन मेकिंग के अप्रोच है, तो एक से भले दो, दो से भले तीन, मतलब बहुत सारे अगर एम्प्लॉयज़ होंगे वो अपने फीडबैक देंगे, अपने आइडियाज़ देंगे, तो उस केस में क्या होगा, कंपनी का भी फायदा होगा। कंपनी को पता चलेगा कि हम कहाँ पे गलती कर रहे हैं, क्योंकि एक्चुअल वर्क तो कौन कर रहे हैं, वो नीचे वाले वर्कर ही कर रहे हैं, लोअर लेवल और उससे नीचे जो वर्कर है वही काम कर रहे हैं। तो एक्चुअली वहीं से आपको पता चलेगा कहाँ आप गलती कर रहे हो। इसके अलावा बोल रहा है कि it also eliminate the resistance to change from their side. कभी कभी एम्प्लॉय क्या करते हैं, बदलाव नहीं चाहते हैं, तो जो बदलाव नहीं चाहते उसको एलिमिनेट किया जा रहा है, किसके थ्रू, चेंजेस के थ्रू। ऑर्गेनाइजेशनल चेंजेस, जैसे आपने एक चैप्टर पढ़ा होगा मुझसे जिसमें मैंने बताया कि आप ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट चाहते हो, चेंजेस चाहते हो, तो उस केस में क्या होता है, अगर एम्प्लॉय बदलाव नहीं चाहता तो वो भी बदलाव चाहने लगेगा, क्योंकि वो उस बेसिस पे क्या करेगा, अपने आइडियाज़ ऑर्गेनाइजेशन में शेयर करेगा। फिर आपको बोल दिया फाइंड प्रॉब्लम, वो ये ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगा, साथ में काम करेगा। Organisation together with its employee for of all the department, जैसे आपको बोल दिया finance, production, purchase, sale department, ये सारे मिलके एक साथ काम करते हैं ना। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि डिपार्टमेंट, अलग-अलग डिपार्टमेंट के जो भी एम्प्लॉय या पर्सन है वो एक साथ कोऑपरेटिव मैनर में काम करेंगे, जिससे क्या होगी, आपके बिजनेस को ही हेल्प मिलेगी। Such as customer support, finance, human resource, production, design, ये डिपार्टमेंट के नाम दे दिए, इनके सारे एम्प्लॉयज एक साथ क्या करेंगे, काम करेंगे। Need to find out the various problem in the organisation with the help of techniques like 360 degree feedback, ये आ गया। अब देखिए 360 डिग्री फीडबैक मैंने आपको बीएम और एचआरएम वाले पार्ट में बताया हुआ है, डिटेल में जाना है तो वहाँ पे जा सकते हो। इसी तरीके से आपको थर्ड वाले पॉइंट में क्या दे दिया, think and find solution. The next step is solving the identify problems. This step need a lot of brainstorming and tactical approach. Therefore manager form a team of ingenious employees to find out a practical solution to each question. तो यहाँ पे वही है कि हम ऐसे एम्प्लॉयज़ को जनरली क्या करेंगे, उनकी टीम बना देंगे या ऐसे एक्सपर्टीज की टीम बना देंगे जो जनरली क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चनिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाते हैं, बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, आइडियाज़ अपने माइंड में लेके आते हैं और सामने वाले से पूछते रहते हैं। तो मैनेजर ऐसे ही एम्प्लॉय चाहेगा, मैनेजमेंट ऐसे ही पर्सन चाहेगा। तो ये बोल रहा है managers form a team of ingenious employees to find out a practical solution to each question. तो उस केस में ब्रेन स्टॉर्मिंग, इसका मतलब क्या है, बार बार क्वेश्चन फूट के बाहर निकल रहे हैं आपके माइंड से। तो ऐसे पर्सन चाहिए होंगे जो टैक्टिकल अप्रोच रखते हो, ठीक है, किसी भी पर्टिकुलर सिचुएशन को हैंडल करना जानते हो। फिर फोर्थ आ गया implement. Implementing any change involves cost and risk simultaneously. Therefore, to be on a safer side, the new idea must be testified on a small part of the organization. तो जब भी नया आइडिया है तो उसको पहले ऑर्गेनाइजेशन के किसी छोटे पार्ट पे टेस्टिफाई करो। जैसे अगर मैरिटल ऑर्डर का पार्ट है तो वहाँ टेस्टिफाई करके देख लो जो भी आपने आइडिया शेयर किया है, तो वहाँ पे आप देखिए कि आपकी कॉस्ट रिड्यूस हो रही है नहीं हो रही। अगर वहाँ रिड्यूस हो रही है तो बाकी सारे फैक्टर्स या बाकी सारे फंक्शंस पे भी अप्लाई करके देख लो।
Check, the manager need to look after the proper implementation of Kaizen costing. इसका मतलब वही फॉलोअप का पार्ट एक तरीके से। That is a new idea should not just remain in words, instead it should be practically applied to the business process. तो ये नहीं कि बस आप Kaizen Costing में किसी पर्टिकुलर आइडिया को सोच के बैठ गए लेकिन उसको आप प्रैक्टिकली अप्लाई नहीं कर रहे, तो उसको आप क्या करो, अप्लाई भी करो और साथ साथ फॉलोअप भी करो कि पर्टिकुलर कहाँ गलती हो रही है। जो भी आपने टारगेट सोचा है और एक्चुअल कॉस्ट सोची है, सॉरी टारगेट जो सोची है कॉस्ट और जो एक्चुअल कॉस्ट हो रही है उसमें कोई गैप तो नहीं हो रहा। Standardize, after being satisfied with the result the organisation need to set this change as a standard procedure for all department and across the whole organisation. वही सीधी बात है, जितने भी डिपार्टमेंट के वर्कर हैं, एम्प्लॉई हैं, उनको पता चल जाएँगे चेंजेस के बारे में और उनको वो क्या करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा। फिर आ गया repeat, a standardise procedure becomes the organisational culture when continuously practice over a period. तो इसका मतलब क्या है कि नए एम्प्लॉय को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी लेकिन पुराने एम्प्लॉयज़ को बताने की जरूरत नहीं होगी क्योंकि वो बार बार वो पर्टिकुलर प्रोसीजर को फॉलो करते जाएँगे। तो देखिए कितने सिंपल था, कोई ज़्यादा टिपिकल नहीं था। अब एडवांटेज में क्या दे दे रखा है वो देख लेते हैं। ये बोल रहा है customer satisfaction, forming work team, continuous improvement, creates better work environment, problem solving. देखिए कितने सिंपल है। प्रमोट्स क्रॉस फंक्शनल टीम, क्योंकि अभी हमने देखा था अलग अलग डिपार्टमेंट के वर्कर या हम बोल सकते हैं कि एक्सपर्ट पर्सन वो एक साथ आके क्या करेंगे, काम करेंगे, या एक साथ आके अपना डिसीजन, डिसीजन बोल रहा हूँ, अपने आइडिया शेयर करेंगे, जिससे डिसीजन मेकिंग में क्या होगी, आसानी होगी। वाइडली एप्लीकेबल, रिड्यूस वेस्टेज। तो यहाँ पे यही बोल रखे हैं, इसके नीचे पार्ट जो ऊपर दे रखे हैं ना, यही एक्सप्लेन करके दे रखे हैं। ये बोल रहा है when we talk about the benefits of Kaizen costing, the first thing that clicks in our mind is that it improve business efficiency by reducing the various type of cost involve in running an organisation. तो देखिए यही तो पार्ट हम बोल रहे थे, यही पार्ट हम टारगेट कॉस्टिंग में पढ़ रहे थे, लेकिन वहाँ पे डिज़ाइन से रिलेटेड था और यहाँ पे किससे, मैन्युफैक्चरिंग स्टेज से रिलेटेड है। याद रख लेना, वहाँ पे वो इनोवेशन स्टेज है, डिज़ाइन एंड इनोवेशन टारगेट में, और काइजन में क्या है, ये मैन्युफैक्चरिंग स्टेज है। तो क्या आ गया, कस्टमर सेटिस्फेक्शन। तो इसका मतलब क्या है, कस्टमर ओरिएंटेड टेक्निक यूज़ की जाएगी जो कि कस्टमर को बेटर सर्विस, हम बोल सकते हैं कि उसके प्राइस के अकॉर्डिंग हम क्या कर रहे हैं, कस्टमर को गुड्स प्रोड्यूस करके दे रहे हैं। ये हो गया, जो सेलिंग प्राइस है उसके अकॉर्डिंग मेंटेन करके उसको दे रहे हैं और उस हिसाब से हम अपनी कॉस्ट मेंटेन कर रहे हैं Kaizen Costing के थ्रू और प्रॉफिट भी कमा रहे हैं। Forming work teams, every employee involve in the implementation of Kaizen practice need to perform in a work team with a common aim of improvement. Common aim क्या रहेगा, इंप्रूवमेंट, और एक टीम के थ्रू काम करेंगे। कंटीन्यूअस इंप्रूवमेंट, यहाँ तो बता ही दिया कि देखिए आपको बताया कि धीरे धीरे करके ग्रेजुअली इंप्रूवमेंट ही करोगे, सीधा परफेक्शन नहीं पा सकते, तो क्योंकि स्मॉल चेंजेस कर रहे हो तो उस केस में क्या होगा, जैसे जैसे इंप्रूवमेंट करते जाओगे, स्टैंडर्ड सेट कर दिए और इंप्रूवमेंट होता जाएगा, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप इंप्रूवमेंट को सस्टेन कर सकते हो। ये नहीं कि आपने सिर्फ तीन महीने के लिए क्या कर दिया, जो क्या बोलते हैं बेनिफिट पाया, फिर ये नहीं कि उसके बाद आपको लॉस ही हो रहा है, ऐसा नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए धीरे धीरे करके आपका क्या होगा, इंप्रूवमेंट सस्टेन होता रहेगा। Kaizen costing is a technique which emphasizes on the improvement and betterment of product, process, project and the organization. तो ये किसकी बात कर रहा है, पूरे ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहा है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग का मतलब क्या हो गया, उसमें सारा पार्ट आ गया, ठीक। फिर आपका पार्ट क्या बोल रखा है, create better work environment. It also promote a positive work environment for the employees and the management, like sharing canteen and the dress code is a part of work culture in many organization. तो एक ड्रेस कोड हो गया पर्टिकुलर जो सबको फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें सब अच्छे लगते हैं, ऐसे बोल रहा है। इसी तरीके से कैंटीन, आप देखते हो कैंटीन में सारे क्या करते हैं, पर्सन एक साथ फूड लेते हैं, खाना खाते हैं, लंच करते हैं, तो जिनसे क्या होता है आपस में जो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन होता है वो बढ़ता है। इनफॉर्मल बढ़ता है तो उस केस में क्या होता है, अंडरस्टैंडिंग या बोल सकते हैं कोऑर्डिनेशन अपने आप धीरे धीरे बढ़ता हुआ जाता है। देखो नुकसान भी हो सकता है, लेकिन क्या है कि हम फ़ायदे की बात ही सोचते हैं जब एडवांटेज की बात करते हैं। Problem solving, one of the crucial function of Kaizen costing to solve the identified problem to achieve perfection in business operation. वही जो अगर आपको प्रॉब्लम पता चल गई तो उसको सॉल्व करने के लिए Kaizen Costing एक तरीके से हेल्प करता है आपकी, जिससे बिजनेस ऑपरेशन को परफेक्शन के थ्रू आप अचीव कर सको, या बिजनेस ऑपरेशन के जो भी परफेक्शन का पार्ट है उसको आप अचीव कर सको। प्रोसेस में परफेक्शन चाहिए, किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट से रिलेटेड कॉस्ट में परफेक्शन चाहिए, ठीक है, अगर सिस्टम में परफेक्शन चाहिए तो वो सारा आप अचीव कर सकते हो। यानी ये पूरे टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की बात करता है, आपने पढ़ा होगा T Q M. Promotes cross functional team, ये मैंने आपको बता ही दिया कि अलग अलग स्किल नॉलेज के पर्सन, अलग अलग एफिशिएंसी वाले पर्सन, अलग अलग डिपार्टमेंट के वो सारे एक साथ मिलते हैं और एक क्रॉस फंक्शनल टीम बना लेते हैं। वाइडली एप्लीकेबल, क्योंकि आपको पता है कि जनरली ये जो हमने बोला कि किस में आता है, मैन्युफैक्चरिंग स्टेज में, लेकिन इसको आप कहाँ यूज़ कर सकते हो, और जगह भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे बोल रहा है कि सर्विस इंडस्ट्री में भी यूज़ कर सकते हो और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में भी यूज़ कर सकते हो। यूनिवर्सली एप्लीकेबल है, ये नहीं कि सिर्फ जापानीज कंपनी कर रही है, बाकी सारी कंपनीज भी अब इसको फॉलो करने लग गई हैं। अब आपका आ गया रिड्यूस वेस्टेज का part. Due to better time management and material management in Kaizen costing technique, the wastage of time and resources can be avoided. तो देखिए आपको पता है कि जब भी आप वेस्टेज की बात करते हो तो दो पार्ट आ गया, एक तो टाइम का वेस्टेज और रिसोर्सेज। टाइम का मैंने आपको बताया ऊपर एग्जांपल से, और रिसोर्सेज का तो आपको पता ही कि मटेरियल फालतू का वेस्टेज क्यों हो जाता है, क्योंकि या तो वर्कर जो काम कर रहा है वो एफिशिएंट नहीं है, या मटेरियल क्वालिटी वाइज आपने नहीं लिया तो उसका कुछ पार्ट तो वेस्ट होगा ही होगा। तो आप वो वेस्टेज से बचाना चाहते हो तो आप क्वालिटी वाइज मटेरियल अच्छा लीजिए, ये भी हो सकता है, ठीक है। थोड़ी कॉस्ट की आप परवाह मत कीजिए कि कॉस्ट को रिड्यूस तो करना ही है, लेकिन साथ साथ आपको क्वालिटी को भी मेंटेन करना है। तो अगर हल्की सी कॉस्ट बढ़ भी जाती है और क्वालिटी अच्छी है तो आप जनरली वो कवर करने की कोशिश करोगे, ठीक।
क्योंकि कस्टमर क्या चाहता है, सेटिस्फेक्शन चाहता है, तो ये नहीं कि हम अपनी क्वालिटी गिराएंगे। Drawback of Kaizen costing, Kaizen costing is a positive change process through there are some severe disadvantage of it which make it से it it a risky affair. ये बोल रहा है कि कुछ डिसएडवांटेज होते हैं जिसके थ्रू एक तरीके से ये इसको रिस्की बनाता है। Following are some of these. यहाँ पे दे रखा है देखिए, burden on lower level of management, permanent change system और लैक ऑफ ट्रेनिंग, ये तीन दे रखे हैं, ये नीचे मैंने कवर कर रखे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे बोल रहा है the burden on lower level management, इसका मतलब क्या है कि जो हम बोल सकते हैं टॉप, मिडिल और लोअर लेवल होता है। लोअर लेवल में जनरली आपके क्या आ जाते हैं, फॉरमैन आ जाता है, असेंबलर आ जाते हैं, जो ये पर्टिकुलर पर्सन है उनको एक तरीके से आप बोल सकते हो कि ट्रेनिंग देने की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पे जो लैक ऑफ ट्रेनिंग का पार्ट आ रहा है तो उस केस में कॉस्ट इंकर होती है। और हम बोल सकते हैं कि अगर पर्टिकुलर ने ट्रेनिंग नहीं दी गई Kaizen Costing से रिलेटेड, जो भी चेंजेस है उसको अप्लाई करने की ट्रेनिंग नहीं दी गई, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजिंग हो जाता है। It becomes confusing and tedious for the bottom level management to adopt the changes in process और product so implemented through Kaizen costing. Kaizen costing के थ्रू जो पर्टिकुलर प्रोसेस या प्रोडक्ट में चेंजेस हुआ है वो अडॉप्ट करना इनके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। इसी तरीके से बोल दिया lack of training. Kaizen costing require a lot of expertise and training and if not implemented strategically it may even lead to adverse effect. क्योंकि एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि देखिए काम तो किसको करना है, वर्कर को ही करना है, तो लोअर लेवल मैनेजमेंट क्या करेगा, उन वर्कर से काम कराएगा। सुपरवाइजर हो गया तो वो क्या करेगा, सामने वाले या फॉरमैन हो गया, वो क्या करेगा, जो भी वर्कर है जिनको वेजेस मिलती है उनसे एफर्ट कराएगा। अगर वो ढंग से नहीं करवा पाएगा, मैनेज नहीं करवा पाएगा, तो उसको रिपोर्ट ऊपर करनी पड़ेगी, यानी middle, middle level of management को, और मिडिल वाले को किसको करनी पड़ेगी, टॉप को करनी पड़ेगी। तो वो क्या करेंगे, ये बताएंगे कि कहाँ पे कमी रह गई है, तो उसको सुधार करने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, एक तरीके से डिसएडवांटेज बोल रहे हैं एक तरीके से, ठीक है, या ड्रॉबैक बोल रहे हैं Kaizen Costing के। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि लोअर लेवल मैनेजमेंट पे बर्डन आ जाएगा, लैक ऑफ ट्रेनिंग की वजह से भी एडवर्स इम्पैक्ट पड़ता है, और ये परमानेंट चेंज सिस्टम है जो चेंज किया गया, ये नहीं कि आप इसको क्या कर सकते हो, रिवर्स कर सकते हो, ये इरिवर्सिबल है। तो ये बोला the change so implemented through Kaizen costing is irreversible and it require a lot of effort and cost in withdrawing such decision. तो अगर आपने एक बार जो डिसीजन ले लिया आपको वो फुलफिल करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आप उससे पीछे हटे तो उस केस में आपकी डबल कॉस्ट लग सकती है, क्योंकि आपकी जनरली कॉस्ट तो लगी रही है, लेकिन उसके अलावा आपको बहुत सारा नुकसान हो सकता है, क्योंकि आपने मटेरियल, मशीन या जो भी आप लेबर की बात कर रहे हो उसको इस हिसाब से यूटिलाइज़ किया, या जो फंक्शंस हैं या आप बोल सकते हो जो सिस्टम है उस हिसाब से आपने क्या करा, उसमें से कुछ पार्ट एलिमिनेट किए, बाद में आपको पता चला कि यार फालतू में एलिमिनेट कर दिए, तो अब आप उसको रिवर्स नहीं कर सकते हो।
ठीक है, ठीक है, इरिवर्स बोल रहा हूँ, सॉरी, रिवर्स नहीं कर सकते हो तो वो गलती हो जाएगी आपकी। अब इसी तरीके से एग्जाम्पल का पार्ट बोल रखा है। एग्जाम्पल में बोल रखा है कि ये अच्छा नेशनल नेस्ले का एग्जाम्पल बोल रखा है कि इसने कैसे Kaizen Costing का यूज़ करके कॉस्ट को रिड्यूस करा और कैसे बेटर प्रॉफिट मार्जिन कमाया, ये बोल रहा है। तो इतना ज़्यादा एग्जाम्पल तो टिपिकल नहीं दे रखा, नॉर्मली दे रखा है, पढ़ के भी आप कर सकते हो। ये बोला Nestle is one of the most renowned food and beverage company producing a wide range of product including baby food, dairy product, medical food, tea and coffee, snacks, confectionery, ice cream, mineral water and many more. इसके शायद वो टिक, क्या आती है, किटकैट भी आती है। तो आप जनरली देखते हो कि बहुत सारे पर्टिकुलर प्रोडक्ट बेचती है। The company used, company ने यूज़ की Kaizen costing technique for attaining lean production and the approach was stated as Nestle continuous excellence. इनकी कोई पर्टिकुलर साइट होगी जहाँ पे इन्होंने ये पर्टिकुलर बता रखा है कि कैसे इन्होंने Kaizen Costing टेक्निक के थ्रू कॉस्ट कम की और बेटर प्रॉफिट मार्जिन कमाया, प्रोडक्शन कैसे लीन किया, ये बोल रहा है। ये बोला in this process Nestle address it problem of wastage and time consume in the production, जो हमने ऊपर देखा था, एक तो wastage and time consume in the production to improve the efficiency of the company. Less wastage means incurring a low cost, better profit margin, high output and proper utilization of resources. आपका आउटपुट ज़्यादा निकलेगा तो आपकी एवरेज कॉस्ट पर यूनिट वैसे ही कम आएगी। प्रॉफिट मार्जिन आपका अच्छा होगा, क्यों? क्योंकि कॉस्ट पर यूनिट कम है, उस हिसाब से आप सेलिंग प्राइस अपनी अच्छी रख के बैठे हो और आपने अपने रिसोर्सेज का फुली यूटिलाइज और प्रॉपर यूटिलाइज किया है, इफेक्टिवली और एफिशिएंटली यूटिलाइज किया है। तो नेस्ले क्या हुआ, ये बोला Nestle was able to reduce wastage in production of fast moving consumer goods and also successfully decrease the time consume in the manufacturing of the product. जो भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करने में टाइम लगा उसको एक तरीके से वो सक्सेसफुली रिड्यूस कर पाया। जैसे मैंने आपको बताया ना, किसी पर्टिकुलर प्रोसेस में टाइम लगता है तो क्यों टाइम लग सकता है, वो किसके ऊपर है, वो आपके ऊपर है। ठीक है, मैंने बताया एम्प्लॉयज़ क्या कर रहे हैं। देखिए अगर आपकी मशीन में ब्रेकडाउन हो गया तो वो किसके ऊपर है, आपके ऊपर, कि आपके पास अल्टरनेटिव प्लान भी होना चाहिए। क्या पता आपके पास और भी मशीन हो, कि अगर आपका एक वर्क क्या हो गया, एक प्लान ख़राब हो गया तो दूसरा प्लान तो होना ही चाहिए, अल्टरनेटिव प्लान तो होना ही चाहिए। तो ये बोल रहा है कि अगर मशीन ब्रेकडाउन हो गई तो दूसरी मशीन भी होनी चाहिए जिसके थ्रू क्या हो सके, आप प्रोडक्शन को कंटिन्यू कर सको। क्योंकि अगर आपका प्रोडक्शन कंटिन्यू नहीं होता नहीं होता तो क्या पता आपके लॉस के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। या तो आप क्या करो, रिपेयर मेंटेनेंस का पार्ट करते रहो, जो मशीन ब्रेकडाउन हो गई वो उसी वक्त तुरंत आप क्या करो, रिपेयर या मेंटेनेंस करवा दो। मशीन बार बार ख़राब हो रही है तो उसको रिप्लेस करवा दो। तो ये सारा पार्ट तो आपको करना पड़ेगा जिससे आपका जो टाइम कंज्यूम हुआ है वो एफिशिएंटली हो सके, इफेक्टिवली हो सके। अब आपको बोल रखा है process of arriving target Kaizen cost. अब आपके दो पर्टिकुलर टॉपिक बचे हुए हैं, एक तो ये बचे हुए हैं जो मैंने बताया था कि ये फॉर्मूला के फॉर्म में इसमें पांच पार्ट है, और एक आपका बचा है डिफरेंस Kaizen Costing और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का, उसके थ्री या फोर डिफरेंस ही है, तो आपका अराउंड दस मिनट में सारा पार्ट हो जाएगा।
अब देखिए यहाँ पे शुरू में ये बोल रहा है in order to achieve cost reduction variable as well as fix cost are considered. However since fix cost are needed to maintain continuous growth Kaizen cost is achieve mainly by reduction in the variable cost. तो Kaizen Costing में सिर्फ आपको क्या करना पड़ेगा, जो normal variable cost, direct material, direct labour, देखिए मैन्युफैक्चरिंग का पार्ट है तो उसमें आपको यही करना पड़ेगा, तब जाके क्या होगी, कॉस्ट पर यूनिट कम आएगी, ये बोल रहा है, ठीक है। और फिक्स कॉस्ट तो आपको चाहिए चाहिए ता, ताकि कंटिन्यूस ग्रोथ हो, तो उसमें हम जनरली बोल सकते हैं कि कमी नहीं हो सकती। लेकिन ये बोल रहा है कि अगर नॉन मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट हो तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फिक्स कॉस्ट को ही रिड्यूस करना पड़ेगा, वही Kaizen Costing के टारगेट को अचीव करने के लिए। तो यहाँ पे बोल रहा है actual cost per unit of product in the previous year, पहली चीज़ आ गई। ये एक्स छोड़िए तो ऐसे लिखा हुआ है एक्स वाई जेड, ठीक है, तो ये एक्स वाई जेड सोचने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले आपको क्या निकालनी है, कॉस्ट पर यूनिट निकालनी है। अब सोचिए कि कॉस्ट पर यूनिट क्या है प्रीवियस ईयर की, पिछले साल की कॉस्ट डिवाइड बाय पिछले साल का आउटपुट, नॉर्मल पार्ट। फिर ये बोल रहा है estimated amount of actual cost for current year. अब आपने cost per unit previous year की निकाल ली, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, एस्टिमेटेड अमाउंट निकाल रहे हो आज का, इस साल का करंट कॉस्ट का। तो नॉर्मल पार्ट क्या है, एस्टिमेटेड आउटपुट इस साल का सोच लीजिए। जैसे आप इंटू करोगे, मान के चलिए कि देखिए यहाँ पे आपकी एक्चुअल कॉस्ट कितनी थी, टेन लाख थी, ये बोल दिया आपने, और नीचे आउटपुट कितना था, वन लाख। तो टेन लाख अपॉन वन लाख करोगे तो क्या आएगा, टेन रुपीज़ पर यूनिट आएगा। अब इस बार आपने क्या सोचा कि जो आपका आउटपुट प्रोडक्शन होगा वो कितना होगा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड होगा। तो one lakh twenty into ten, twelve lakh की आपकी क्या आ गई, एस्टिमेटेड कॉस्ट आ गई इस साल की, ये आ गया। अब आपको बोल रहा है Kaizen target cost for the current year, Kaizen target cost for the current year. तो यहाँ पे ये बोल दिया estimated amount of actual cost for current year, जैसे मैंने आपको ट्वेल्व लाख बोला, into ratio of the cost reduction target. तो आप चाहते हो कि आपका कॉस्ट रिडक्शन कितना रहे, उसका रेशो। जैसे आप टेन परसेंट रिड्यूस करना चाहते हो तो ट्वेल्व लाख का क्या कर दीजिए, टेन परसेंट कर दीजिए लेस वन ट्वेंटी, तो बाकी कितना बचेगा टेन एटी। देखिए ये मत सोचना कि पिछली बार टेन लाख की कॉस्ट थी, इस बार ट्वेल्व लाख। इस बार हमने क्या बोल दिया, यूनिट भी ज़्यादा बढ़ा दिया है, ठीक है। अगर मैं वन लाख यूनिट की जगह एट्टी थाउजेंड बोलूँ, पिछले साल की वन लाख की जगह करंट ईयर की एट्टी थाउजेंड, तो eighty thousand to ten eight lakh हो जाएगा। और एट लाख में अगर मैं टेन परसेंट कर दूँ या जो भी करूँ तो उस तरीके से मेरी रिड्यूस हो जाएगी। पर सॉरी, यहाँ पे रिड्यूस करने की तो ज़रूरत नहीं, यहाँ पे बोल दिया ratio of cost reduction target. तो यहाँ पे मैंने ना जो टेन परसेंट बोला उसकी जगह हम क्या बोलेंगे नाइन्टी परसेंट, क्योंकि हमें पता है कि अगर हंड्रेड परसेंट की जगह सॉरी टेन परसेंट रिड्यूस करनी है तो बाकी नाइन्टी परसेंट ही यहाँ पे आएगा। Ratio of the cost reduction target, कि हमें कितना कॉस्ट रिड्यूस करना है पिछले से। या हम ये भी बोल सकते हैं कि देखिए पहले टेन रुपीज़ थी, अब हमें चाहिए कि हमारी कॉस्ट कितनी है, नाइन रुपीज़ हो, तो nine upon ten ninety percent. तो वो कॉस्ट रिडक्शन टारगेट का रेशो क्या है वो पर्टिकुलर आपको देखना पड़ेगा। तो इस तरीके से सिंपल पार्ट है, कोई टिपिकल नहीं है। फिर इसने जेड वन नाम दे दिया इसको, तो मैंने बताया इसको देने की ज़रूरत नहीं है, आप असाइनमेंट रेशो बोलिए, या इसको हम बोलते हैं assignment cost to each plant. क्या बोलते हैं, assignment cost to each plant. तो वो कैसे निकलती है, ये बोल रहा है cost directly controlled by a single plant upon total cost controlled by all the plant. तो अगर सारे प्लांट का यूज़ करोगे तो टोटल कॉस्ट कितनी कंट्रोल हो रही है, और यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, अगर सिंगल प्लांट का यूज़ कर रहे हैं तो कितनी कॉस्ट डायरेक्टली कंट्रोल हो रही है, तो वो एक असाइनमेंट रेशो कहलाता है।
आपने जो kaizen target cost for the current year निकाली, ये वाला पार्ट कि भाई अपना ये थर्ड वाला पार्ट आ गया, ठीक, कि एस्टिमेटेड कॉस्ट बन रही थी, उसमें से हमने बोल दिया कि हमारी जो 80% कॉस्ट ही रहेगी, क्योंकि 20% तो रिड्यूस हो जाएगी, तो हमने इंटू एटी परसेंट कर दिया, तो हमारी काइजन टारगेट कॉस्ट जो भी आई थी उसका इंटू कर देंगे असाइनमेंट रेशो से, तो वो उस पर्टिकुलर ईच प्लांट की काइजन कॉस्ट निकल के आ जाएगी। क्योंकि आप सोचिए कि जो काइजन टारगेट कॉस्ट है वो पूरे के पूरे बिजनेस की है, हमें क्या चाहिए, सारे प्लांट में से यानी सारे बिजनेस में एक सिंगल प्लांट की चाहिए, तो सीधी सी बात है इसके साथ आप इसका मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका क्या निकल के आएगा, kaizen target cost for each plant निकल के आ जाएगा। तो ये याद रखना, आपके एग्जाम में काम आ सकता है फॉर्मूले के पार्ट, और जो मैंने आपको जो सारे के सारे पॉइंट बताए। अब देखिए Kaizen Costing और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के बीच में डिफरेंस दे रखा है, एक डिफरेंस इसमें ज़्यादा है, पर आप ये एक्स्ट्रा पढ़ के देख लेना, सिंपल पार्ट है। देखिए सबसे पहले क्या बोल रहा है, स्टैंडर्ड्स आर सेट एनुअली और सेमी एनुअली, जबकि यहाँ पे क्या बोल रखा है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में कॉस्ट रिडक्शन टारगेट, एक मिनट सॉरी उल्टा हो गया, यहाँ पे क्या है काइजन यहाँ आएगा और स्टैंडर्ड यहाँ आएगा, तो इसको एक बार मैं सही कर लेता हूँ, वेट, देखिए सही कर दिया है। गलती तो वैसे भी आगे पता चल जाती है, क्योंकि देखिए यहाँ पे आपको बताया कि स्टैंडर्ड का यूज़ हो रहा है और आपको मैंने काइजन में बताया था मंथली, तो इसलिए मुझे पहले ही गलती पता चल गई। स्टैंडर्ड्स आर सेट एनुअली और सेमी एनुअली, और यहाँ पे क्या बोल रहा है cost reduction targets are set and applied monthly. ठीक, आप ऐसे ही बोल सकते हैं कि जनरली देखिए यहाँ पे कॉस्ट रिडक्शन का पार्ट देखा जाता है और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में जनरली बोलते हैं कॉस्ट कंट्रोल, ऐसे भी बोल सकते हैं, तो ये भी एक डिफरेंस हो सकता है। ठीक है, cost variance analysis involving standard cost and actual cost. आपको पता है ना जो भी आपने material cost variance, labour cost variance निकाले थे, ओवरहेड निकाले थे, वो सारे किससे रिलेटेड थे, standard cost minus actual cost. जबकि यहाँ पे क्या बोल रहा है, cost variance analysis involving target kaizen cost and actual cost reduction amount, target kaizen cost and actual cost reduction amount. तो जनरली उसके बीच में जो भी डिफरेंस आएगा तो ये जरूर याद रख लेना। अब देखिए एक्स्ट्रा मैंने और कवर कर लिया, ये बोल रहा है continuous improvement is implemented during the year to attain target profit और to reduce the gap between target profit and estimated profit. तो जो एस्टिमेट प्रॉफिट और टारगेट प्रॉफिट है उसके बीच में जो भी गैप है वो रिड्यूस हो जाना चाहिए, किसके थ्रू, कंटीन्यूअस इंप्रूवमेंट के थ्रू, जो कि Kaizen Costing का मेन एलिमेंट है। यहाँ पे बोल रहा है कि जो भी इन्वेस्टिगेट होगा या रेस्पॉन्ड होगा वो कब होगा, जब स्टैंडर्ड्स मेट नहीं किए जाएंगे, उसके बेसिस पे जो भी वेरिएंस पार्ट आ रहा है, क्योंकि आपको पता है कि एक्चुअल कॉस्ट ज़्यादा आ गई और स्टैंडर्ड कॉस्ट तो आपने कम डिसाइड की थी, तो जो भी एडवर्स इंपैक्ट आ गया या चलो फेवरेबल, फेवरेबल भी आ गया तो आपको इन्वेस्टिगेट तो करना ही पड़ता है कि इसके रीजन क्या रहे। तो जो भी एनालिसिस हुआ उसके बेसिस पे आगे हम क्या करेंगे, पर्टिकुलर स्टैंडर्ड को सही करने की कोशिश करेंगे, या जो भी एक्चुअल कॉस्ट में वेरिएंस आया या ज़्यादा पार्ट आया उसको सुधार करने की कोशिश करेंगे, रेमेडियल एक्शन लेंगे। वैसे यहाँ पे बोल दिया investigate and respond when target kaizen amount are not achieved. यहाँ पे बोल रहा है टारगेट काइजन कॉस्ट और जो एक्चुअल कॉस्ट रिडक्शन अमाउंट है उसमें गैप आ रहा है, तो उस केस में जो भी इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है वो कीजिए और जो भी रेमेडियल एक्शन है वो ले लीजिए।
तो देखिए यहाँ पे इतना टिपिकल पार्ट नहीं था, नॉर्मल नॉर्मल पार्ट ही है। तो ज़्यादातर अपना सारा पार्ट हो गया। अब अगली वीडियो में मैं क्या करूँगा, जस्ट इन टाइम का पार्ट बचा है और शायद है ना वो कॉस्टिंग से रिलेटेड, डिसीजन मेकिंग से रिलेटेड कुछ टॉपिक बचे हुए थे, तो वो है अपना कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग का सारा पार्ट खत्म हो जाएगा। और इनके सारे जो एम सी क्यूज़ है लाइफ साइकिल कॉस्टिंग के, टारगेट के, इनके सबके मैं एक साथ एम सी क्यूज़ कवर कर लूँगा। पास्ट ईयर, पास्ट ईयर के तो है नहीं, एक दो ही मिलेंगे, तो ज़्यादातर मैं इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ कवर कर लूँगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू.